इस वक्त देश और खास तोर से किसान कौमें बहुत कठिनाई से उज़र रहेंगे अगर दिल्ली में बैठे हुए लोगों का बस चला तो वो सबसे पहले तो खेती को खतम कर देगी ताकि आप खेती छोड़ के शेहरों में भागलो मजदूरी के लिए और उसके बाद फौज को खतम कर देगी एक तरह से किसान कौमों को बरबाद करने का नक्षा पास हुआ है इस पे लड़ना पड़ेगा और जो लोग लड़ेंगे वो बचेंगे एक बार हमारे गाओं के पास शिवाजी महराज के गुरू थे समर्थ गुरू रामदास वो आ गए थे चार-पांच दिन वो रहे उन्होंने प्रवचन दिया और आखिरी दिन उन्होंने चौधरी लोगों से पूछा कि बाई बताओ मैं पांच दिन से तुम्हारे बीच में बोल रहा हूँ तुमने क्या सीखा एक चौधरी खड़ा हो गया जी हमने ये सीखा कि जो कौमे रुका रोला करेंगी वो जिन्दा रहेंगी यानि जो लोग लड़ेंगे वो जिन्दा रहेंगे मैं आप से कहने आया हूँ कि लड़ने की आदट डालिए और लड़ने का फैसला कीजिए ये जो अभी मील साब ने कहा कि किसान आंदोलन धरना खतम हुआ है आंदोलन खतम नहीं हुआ है चुके हमारी मांगे वहीं की वहीं है जो MSP की मांग है उसके बिना तो हमारा गुजारा नहीं है चुके हम जितनी चीज़ें पैदा करते हैं उनका दाम बढ़ता नहीं है जितनी चीज़ें खरीदें हैं उनका दाम बढ़ता है और नतीजा ये है किसान हर दिन गरीब हो रहा है, उसकी खरीदने की ताकत खतम हो रही है, मैं कॉलिज में पढ़ता था, तो शाम को हम खाना खा के हॉस्टिल से घूमने जाते थे, एक कबरिस्तान में एक कवाल कवाली गाता था, तो उस कवाली को मैं खड़े होके सुनने पे कोई दाग, खंजर पे कोई छीट न कपड़ों पे कोई दाग, तु कतल करे है के करामात करे है, ये सरकार भी उसी तरह से किसानों का कतल कर रही है, उसे ये पता भी नहीं चलता कि उसके साथ क्या हो रहा है, भाईयो मैं निवेदन ये करना चाहता हूं, कि आप धरनों पे बैठते हो, मांग करते हो, इसको छोड़ो, अब ऐसी स्थिती पैदा करो कि लोग तुम से मांगें, बजाए इसके कि आप सरकारों से मांगें, और वो तब होगी जब आप दिल्ली में सरकार को बदल दोगे, और मैं आपको आश्रस्त करता हूँ, इस बार अगर आपने ए काटियों के लोगों से बात की है, सब इस बात पर राजी हो गए हैं, एक एक उम्मीदवार के मुकाबले, एक उम्मीदवार खड़ा करेंगे, अगर ऐसा हो गया, तो ये दिल्ली में बचेंगे नहीं, और अगर ये बच गए, तो एक बात समझ लो, फिर आप नहीं बचें मैं बहुत लंबा भाशन नहीं देना चाहता, सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि देश बहुत गलत आदमी के हाथ में है, जब ये अभी मैं बोला था चार-चे दिन पहले बड़ा शोर हो गया देश में, इन्होंने बड़ा तमाम तरह के लोग वो पालतू जो है, वो लहका ये मेरे उपर, मैंने ये बताया था, जो सच था, उसी वक्त बताया था, जब मैं ये था, गवर्नर था, कि जो वहाँ पुलवामा में जो अटेक हुआ हमारे सिपाईयों पर, चालिस लड़के मरे हमारे जवान, वो नई मरते अगर ये उनको दो हवाई जहाज दे देते, पांच, सुरी, पांच हवाई जहाज, वो लड़के अगर मेरे से मांग ले TCRP, तो मैं पांच हवाई जहाज दे देता, लेकिन ग्रह मंतरा लेने वो उनको हवाई जहाज नहीं दिये, और वो सड़क के रास्ते चल दिये, उस सड़क के रास्ते में मैं गया, जिस दिन ये दुरगटना हुई उसके बाद, उसमें दस किलो मीटर के एरिये में करीब दस जगे सड़क आके मिलती है, उस पे एक जिपसी में खड़ी थी किसी को रोकने के लिए, कोई भी आ सकता था, तो आया भरी हुई, गाड़ी थी वी स्पोटक की, और एक गाड़ी में मार दी, औ कहीं अपनी शूटिंग करा रहे थे, उसमें नेशनल कॉर्वेट पार्क में, यूपी में है वो, तो महां टेलिफून की सुविधा नहीं होती है, तो इन्होंने बाहर आके, मुझे एक धाबे से फॉन किया, और पूछा कि सत्वाल भाई, क्या हुआ, मैंने इनको बताया क साब, ऐसे ऐसे हो गया, इतना हमारा नुकसान हो गया है, और ये हमारी गल्ती की वज़े से हुआ है, अगर हम जहाज दे देते तो ये हमारे बच्चे नहीं मरते, तो इन्होंने मुझे कहा के नेनी अभी इस पे चुप रहो, इस पे अभी चुप रहो, जो नेशनल में हम साथ पढ़ते थे, उसका मुझे फोना आया फोरण, कि प्राइम मेस्टर ये कह रहे हैं, आप बोलें नहीं कुछ, चुके मैं बोल दिया था, मैं दो तीन चैनल को ये बता चुका था, कि हमारी गल्ती से ये हुआ है, कि वो ये कह रहे हैं, कि इस पे तुम चुप रह हो, मैं समझ गया था, कि अभी इसका ये पूरा राजनीती करन, अपने चुनाव के लिए करेंगे, जो मर गए वो भढ़ में जा, इनको कोई मतलब नहीं है, और आज तक उस पूरे मामले की कोई जाँच नहीं हुई है, कोई उसका नतीजा नहीं आया है, अब आप भी चोड़ी करते हैं, मन की बात करते हैं, कभी तन की बात करते हैं, तो मैं आप से कहना चाहता हूँ, कि बहुत हो गया, अब समझ जाओ, और अब नहीं समझ भलो गए, तो हमारी तो अब उमर लंबी हो गई, चले जाएंगे, लेकिन आपकी पीडियां याद करेंगी, कि क मैं आप से और मैं आऊंगा, इलेक्शन में भी आऊंगा, जो भी आपका आदमी लड़ेगा उसके लिए, मैं तो मेरे पैर में बहुत तकलीफ है, लेकिन फिर भी मैं घुम रहा हूं, महिने में कम से कम दस पब्लिक मीटिंग करता हूं, सब जगे जा रहा हूं, सब से बात कर रहा हूं, और मुझे ये काम्याबी मिली है, कि सब इसके लिए राजी हो गए हैं, कि एक उम्मीदवार के मकाबले, एक उम्मीदवार खड़ा करेंगे, और अगर ये हो गया, तो मैं आपको आश्रस्त कर दूं, कि ये बचेंगे नहीं, इनकी शकल नहीं पहचानी जाए कि ये मौके रोज नहीं मिलते हैं, ये मौका भी फिर तो पांच साल को बाद जाएगी, और पांच साल में तो ये इतनी वरबादी कर देगा, कि आप अंदाज भी नहीं कर सकते हैं, पांच साल में तो पता नहीं क्या क्या हो जाएगा, तो मैं काफी आपका समय लिया, अभ आपके जो पाँच लोग शहीद हुए थे, वो अंग्रेजों की बंदूकों के सामने खड़े हो गए थे, जब उनकी ओलाद हो, तो इससे क्या डरने की जरूरत है, ये तो कोई चीज ही नहीं है, उनसे सीखो, उन्होंने अपना सब कुछ निचावर कर दिया आपके लिए, औ और आज उनको, उनको हम, कही बात और बता हो, जरूर जिरूर तो इसमें, शंबू सिंग जी भुकर थे, तुलसा राम जी भुकर थे, टीकु राम जी, सिंग लगा दो अब इनके आगे, राम नहीं थे, चेता जी भुकर थे, आशा राम जी पिलानिया थे, चोदरी लोग खड़े हो गए थे, अपने नाम के सामने सिंग लिखने लगे थे, लेकिन सामंती ताक्तों को वो गवारा नहीं था, इन पांचों ने वो नाम भी लिखा, और लगान के मामले में ये संगीनों के सामने खड़े हो गए, मारे गए, इसलिए हम इनका आज जनम दिन मना रहें और उसी दिन से सब मना रहें और आगे आने वाली पीडी भी मनाती रहेंगी, चुके उन्होंने काम ही ऐसा किया था, तो आप से भी मैं कहना चाहता हूं कि आप भी अब तो संगीने भी नहीं हैं, मैं अभी चार दिन पहले हर्याना की खापें आई थी मुझे, खाप तो मैंने उन्हें समझाया कि मुझे नहीं बुलाया, CVI मेरे हैं आ रही है बात करने, और वो मेरी जांच नहीं कर रही है, बलके जो मैंने बताया था कि कहीं डेड़ सो करोड रुपे की रिश्वत ली जा रही थी, उसकी जांच करने आ रही है, उस सिलसिले में मुझ से बा सार्क में उनका खाना बनवाना शुरू कर दिया, तो पुर्धानमंत्री के यहां से आदेश हुआ और पुलीस आ गई, और पुलीस ने कहा कि साथ यहां खाना नहीं बनेगा, यह पब्लिक प्लेस है, डीडीय की जमीन है, मैं कहां यहां नहीं बनेगा, तो मेरा तो घर है मैं तो थाने में बनेगा, फिर चलो भई, तो हम थाने पर जा चड़े, और दो घंटे के अंदर अंदर फिर आदेश बदल गया, फिर उनका हमने किसी को गिरफतार नहीं किया है, सब फ्री हैं, खाना खाके जा सकते हैं, वहीं खाना बना, खाया और चले आए, तो अगर अ होसला रखिये, एकता रखिये, जातियों का इकठ रखिये, इसमें ये जात और वो जात मत करिये, तो आप काम्याब होंगे और आपको कोई नहीं रोक सकता है, मैं बहुत लंबा हो गया, इसी के साथ मैं आपका आभार व्यक्त करता हूं, कि इतनी गर्मी में भी आप आए, मुझे दिल्ली जाना है किसी कोई मीटिंग है शाम की तो मैं अभी निकलूंगा और स्वामी जी महराज के भजन से वंशित रहूंगा उनसे माफी मांग के जाऊंगा बहुत बहुत धन्यवाद